हेलो दोस्तो मैं अनिल के कुमार इंप्रिंट एनल पिमास्ट लाइफ होज आज आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तो जिन्दगी का रहसे है कि आपके विचार ही आपकी जिन्दगी को डिजाइन करते हैं आप जो कुछ भी आज हैं वो अपने कल की सोच का नतीजा है और यदि आप अपने आने वाले कल को बदलना चाहते हैं आपको अपने विचार बदलने होंगे आप अपने विचारों को कैसे बदले उसके लिए सबसे बहतरीन टेक्निक है विजुलाइजिसन करके दोस्तों आपके विचार आपके जिन्दगी को कैसे डिजाइन करते हैं यदि इसको शमझना चाहोगे तो आप पाओगे कि जब आप किसी भी इश्यू पे बार बार विचार करते हैं तो वो विचार आपके सबकॉंशियस माइंड में इंस्टोल हो जाते हैं और सबकॉंशियस माइंड फिर आपके बिहैवियर में वही सब चेंजिज लाता है जो उस गोल को पाने के लिए चाहिए वही वो आपको नए आइडियाज देता है उससे रिलेटिड नए लोगों से मिलाता है और यदि दूसरे शब्दों में ये कहा जाए कि आपका सबकॉंशियस माइंड आपके सपनों को आपके विचारों को सत्य करने के लिए पूरी कोशिश करता है अब वो विचार चाहे आपके सपनों के निकट जाने के हो या सपनों से दूर जाने के जैसा आपका विचार है वैसी ही आपकी लाइफ होती चली जाएगी इसलिए अब अपने सबकॉंशियस माइंड में कैसे हम अपने विचारों को पहुँचाएं दोस्तो रिसेंटली हुई रिसर्च के अनुशार हमारे सबकॉंशियस माइंड को ये नहीं पता होता कि रियालिटी और इमेजिनेशन में क्या डिफरेंस है और यही वज़े होती है कि हम रात को सपने में कोई भी चीज़े देख रहे होते हैं तो हमारी इमोशन उसी तरह काम कर रही होती है हम रात को अगर कोई खतरनाक सपना देखते हैं तो हम डर जाते हैं क्यों हमारा सबकॉंशियस माइंड वही सब चीज़ देख रहा है तो हमारी बोड़ी उसी तरह रियक्ट कर रही है पीछे साइकलोजिस्ट की एक टीम ने कुछ खिलाडियों पे रिसर्च किया और उनको इमेजिनेशन में उनको ओलम्पिक में पार्टिस्पेट करने के लिए कहा गया और उनकी हार्ट बीट्स उनकी मसल्स पावर और उनके ब्रेंस को ओब्जर्व किया गया तो पूरा बोड़ी उसी तरह रियक्ट कर रहा था जैसे वो हकीकत में दोड़ रहे हूँ अर्थात आपके सबकॉंशिस माइन में इंस्टॉल करने के लिए विजुलाजिसन बहतरीन टेकनिक है आज मैं आपको NLP की सक्सस इंप्रिट्स टेकनिक दे रहा हूँ विजुलाजिसन की जिसमें आप अपने सबकॉंशिस माइन में वो बहतरीन आइडियाज, वो बहतरीन थोट्स और अपने गोल को इंस्टॉल करके अपने आपको बहतर बना पाएंगे किसी भी एकांत जगे में बैठ जाएं इस विजुलाजिसन में हम आपके साथ दो कॉंसेप्ट पे काम करेंगे पहला ये कि आपके अंदर पड़े हुए wrong belief यानि कि वो बेडियां जो आपको आगे नहीं बढ़ने देती उन बेडियों को तुड़वाएंगे दूसरा हम आपकी self image को बहतर करने के लिए काम करेंगे यदि आपको self image और belief system के बारे में नहीं पता तो उनके links उपर आई बटन में दिये हुए हैं आप वहाँ जा करके इस वीडियो को पौज करके वो देख सकते हैं ताकि आप इस visualization का ultimate मजा ले पाएं दोसरे चीज़ दोस्तो इस visualization को शाम को शोने से पहले करना है क्योंकि शाम के समय हमारा conscious mind ठक जाता है और वो relax mode में चला जाता है जिसकी वज़े से हम mind की भासा में alpha state में होते हैं alpha state ही सबसे बहतरिन state है ध्यान करने की और अपने subconscious mind को install करने की तो चलिएगा यह exercise शुरू करते हैं इसके लिए आप किसी एकांत जगे में बैठ जाएं या लेट जाएं head full लगा कर आप इस exercise का ultimate आनंद ले सकते हैं अपने आप को relax करते हुए लेट जाएं अपने सरीर को धिला छोड़ें मिलकुल धिला एक बार observe करें कि आपका सरीर क्या पूरा धिला है उसके लिए सबसे पहले अपनी गर्दन को देखें क्या आपकी गर्दन धिली हैं अब अपने ध्यान को अपने कंदों पे लेके हैं क्या आपके कंदे धिले हैं अपने हाथ अब अपने ध्यान को अपने कमर पे अपने हिप्स पे और इनको डिला छोड़ दे अब अपने ध्यान को अपने घुटनों पे और उसको मुहूं से बाहर निकाले एक और गहरी सांस ले और मुह से बाहर निकाले अब आपके सरीर से निकलती हर सांस के साथ अपने आपको हलका और हलका महसूस कर और देखे कि आपका सरीर पूरी तरह से ढिला है आप बिल्कुल रिलेक्स हैं इस रिलेक्स लेक्सन को और बड़े लेवल तक लेके जाएंगे जैसे जैसे मैं काउंट करता हूँ हर काउंट के साथ में आपका रिलेक्सेशन डबल हो रहा है 6 डबल हो रहा है आप रिलेक्स हो रहे हैं 5 और रिलेक्स हो रहे हैं 4 और रिलेक्स हो रहे हैं 3 और ज्यादा रिलैक्स हो है ढूँ आप बिलकुल रिलैक्स है वान आप बिलकुल रिलैक्स आपकी बोड़ी पूरी तरह से रिलैक्स है इंज्वाए किस इस अल्टीमेट रिलैक्स को Now imagine किजिए कि आप एक सुन्दर बीच पर लेटे हुए हैं और देखिए उस बीच की सुन्दरता को देखिए जब आप लेटे हुए हैं तो आपके सरीर पर टच होता वहां का रेट और बीच पर चलती हुई हवा आपके बोड़ी को किस तरह टच कर रही है उसको महस्कोश करें अब आप देखें कि आप बिल्कुल रिलेक्स लेटे हुए हैं और वहां पर लेटे हुए आप अपने रोंग बलीप्स को उब्जर्व कर रहे हैं क्या क्या रोंग बलीप्स हैं आपके पास आपके पैसे के लिए जो जो रोंग बलीप्स हैं उनको अडिंटिफाई करें और उब्जर्व करें कि वो एक बेड़ी की तरह आपको रोक रहा है आगे बढ़ने से वो रोंग बलीप कहां से आपको पकड़ रहा है या कहां से उस wrong belief ने आपको बांद रखा है कौन सा अंग आपका उससे बंदा हुआ है इसी तरहें कुछ wrong beliefs आपके स्वास्ते के लिए हैं आपके पास कुछ wrong beliefs आपके relationship से related है क्या हैं वो wrong beliefs उनको identify कीजिए एक बार scan करते हैं आपके body को कि कहां कहां पर वो wrong beliefs बंदे हुए हैं सबसे पहले अपने पैरों में देखिए कितने wrong beliefs वहां पर आप बंदे हुए हैं अब अपने पैरों के joint से और कंधों के बीच में देखिए कितने wrong beliefs इस एरी में बंदे हुए हैं जो आप आगे बढ़ने से रोकते हैं अब अपने wrong glyphs को अपने हाथों में और अपने गर्दन से उपर के हिस्से में देखे आप imagine कीजिए कि जहां जहां पे आपने wrong glyphs देखे वहां वहां से आपकी बोड़ी उस बीच पर एक एक धागे से बंदी हुई है लेकिन सभी धागे इतने strengthen हैं कि वो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं वो आपको उठने नहीं दे रहे हैं आप उठने का प्रियास कर रहे हैं प्रंतु वो आपको उठने नहीं दे रहे हैं यानि कि वो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं और आप लेटे-लेटे वहाँ पर उबजर्व कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हो राय में आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहा हूं और तभी ही आपको आपके लव वंस की आवाज सुनाई देती है कि वो आपको अरजेंटली बुला रहे हैं आप उठने का एक प्रियास करते हो परंतु वो छोटी-छोटी रसियां वो छोटे-छोटे ब्लीफ आपको बांदे हुए हैं आपको हिलने नहीं दे रहे हैं तब तक आपके लव वंस की दुबारा आवाज आपको शुनाई देती है और आप अपना पूरा जोड लगा करके उठने की कोशिश करते हो और उसमें से काफी रसियां तूड जाती हैं और ये बंधन आपको हलका लगने लगता है फिर आप अपने अल्माइटी को याद करते हो आपका अल्माइटी आपको उन सब रस्षियों को काट रहा है और आपको उन रोंग ब्लीप्स से आजाद कर रहा है और जैसे ही आप आजाद होते हैं और आप चलने लगते हैं तो फिर कुछ ब्लीप्स आपको पीछे से पकड़े हुए हैं उनकी रस्षियों पीछे से बंधी हुई है और वो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही तो फिर आप अपने अल्माइटी की तरफ देखते हो आप अपने लववंस की तरफ दोड़के जाते हो उनके साथ उस बीच पर आनन दिलेते हो आप आगे बढ़ने के लिए अपने जीवन में बहतर करने के लिए अपने सपनों को पूरा करने के लिए पूरी तरह से सवतंतर महसूस कर रहे हैं आप उस तट पर अपने परिवार के स भूमता हुआ नजर आता है। आप उसके बहुत बड़े फैन हैं और आप उसको बड़े प्यार से उब्जवर करने लग जाते हैं। आप देखते हैं कि वो किस तरहें से अपने परिवार को समय दे रहा है। उसके बाद किस तरहें वो होटल में जाता है, किस तरहें लोगों से बात करता है, किस तरहें से उसका हर मुमेंट आप उबज़र्व करने लगते हो आप देखते हों उसका बात करने का तरीका, उसका चलने का तरीका, उसका ड्रेस अप होने का तरीका, बिजनस की डिलिंग को हैंडल करने का तरीका ये सब चीजे जब आप उबजर्व कर रहे होते हों, मीनवाइल आपका रोल मोडल आपको देख लेता है और वो मुस्कुराहट के साथ आपको अपने पास आने के लिए इन्वाइट करता है और इमेजिन कीजिए कि आप उसके पास जा रहे हैं और जब आप उसके पास जाते हैं तो आपकी धड़कन किस तरह की होगी किस तरह से आप उसे मिल रहे होंगे और जब आपने रोल मोडल से मिल रही है और जब आप अपने रोल मोडल के पास जाते हो आपका रोल मोडल बाहें खोल कर आपका स्वागत करता है और आपको गले लगाता है और आप उससे कहते हो कि I'm your big fan, I want to become like you और आपका रोल मोडल आपको एकसेप्ट करता है कि जी हाँ, मैं आपको अपने जैसा बनाऊंगा और वो आपको अपने साथ ले जाते हैं और आपको उसी तरह से ड्रेस अप करते हैं जैसे वो हैं देखिए किस तरह के जूते हैं आपके, किस तरह के ड्रेस है आपकी, किस तरह के पूरी यूनिफॉर्म है आपके अब देखिए अपनी इमेज को और अपने रोल मोडल की इमेज को एक साथ एक जैसी इमेज को देखिए उतना ही बड़ा कीजिए उतना ही कलरफुल कीजिए और देखिए कि दोनों की दोनों किस तरह से लोगों से डील कर रहे हैं आप में भी वो एटिकेट्स आ रहे हैं जो लोगों को हैंडल करने के आप में वो एटिकेट आ रहे हैं अपने प्रिवार को प्रोपर शमय देने के आप में वो एटिकेट आ रहे हैं बिजनस को कैसे डील करें आप वो सब चीजे सीख रहे हो और आप पूरी तरह से अपने रोल मोडल की हूँ बहू कोपी हो गए हो देखे अपने मानस पटल पर एक बार आपकी भाउनाएं कैसी होगी, किस तरहे की आपकी फीलिंग होगी इस समय पर, किस तरहे की आपकी धड़कन होगी, किस तरहे आपकी सांसे होगी, उनको उब्जाव कीजिए और महसूस कीजिए कि किस तरहे की पिक्चर है आपके सामने, क्या कलर है कौन कौन लोग आपके साथ में हैं किस तरह का प्राउड फील कर रहे हैं आप अपने उपर Make the picture bigger brighter and bolder Make the picture more crystal clear जो sounds वहाँ पे हो रही हैं जो आवाजें वहाँ पे हो रही हैं उन आवाजों को और तेज कीजिए एक दम साफ आवाजें शुनी अपने कानों Great एक बार अपनी उन डीलिंग्स में जाते होगे देखिए किस तरह की बिजनस डीलिंग्स कर रहे हैं किस तरह का वहवार कर रहे हैं आपकी बदली छवी की वज़े से आपके परिवार में क्या खुशी है आपके दोस्तों में क्या खुशी है आपके गाउं शमाज में क्या खुशी है आपके बारे में कौन कौन से सुब चिन तक लोग आपकी परिशंसा कर रहे हैं आपके अपने स्पेशल लोग कौन कौन हैं जो आपके बारे में बाते कर रहे हैं बातों को किलियर लिए अपने कानों में सुनिए और उस आवाज को इतना तेज कीजिए कि आपके रॉम रॉम को पर फुलिट करे और इंजॉय कीजिए उस मुमेंट का पूरी तरह से अपने पिक्टर को और बड़ा बनाईए और कलरफुल बनाईए उस आवाजों को और तेज कीजिए और अभी इसी के साथ साथ ही अपने अंदर वो फिलिंग मैसूस कीजिए आप किस तरह का फिल कर रहे हमगे उस वक्स किस तरह का इंजॉयमेंट ले रहे हमगे आप उस वक्स अपने मुठ्रियों को बंद करते हुए अपने अंदर पूरी feelings को store करते हुए एक बार फिर अपनी imagination को बढ़ा कीजिए images को बढ़ा कीजिए more colorful बनाईए और ज़्यादा उसको bright कीजिए एक दम अपने mental screen पर देखिए उन सब चीजों को चलते हुए पूरी picture को सुरुशे आखरी तक एक बार फिर rewind कीजिए किस तरह आप दिख रहे हैं क्या है आपकी कारिये शैली है किस तरह आप लोगों से बात कर रहे हैं उन आवाजों को तेज सी से अपने कानों में सुनिए और मुठी तेज बंद करे रखिए एक बार फिर अपने picture को बढ़ा करते हुए और colorful बनाते हुए उसको पूरी तरह से enjoy कीजिए इस moment का उन आवाजों को तेज कीजिए उस feelings को भी अपने अंदर तेज कीजिएगा मैं counting के साथ आपको बोला हूँ उतनीë Zwift से आप पिक्चोर्ज को बढ़ा कीजिएu उतनी ही 103 स्पीर से आप double dose को देज कीजिये उतनी इस लिए शे उस फी लिंग्स को मैसूस करते रहे हैं उतनी बोड़ी के अंदर जाब का खेस के, जेए एट जो और तेज कीजिए, नाइन, और तेज कीजिए, और टेन, अब पूरी तरहें से आप, आपके सामने आपका चम चमाता चेरा, खिल खिलाती आंकें, और भिनी भिनी मुश्कान करता हुआ, एक सुन्दर ड्रेस में आपकी पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, हर वक्त, एक चलते हुए नजर आ रहे हैं, लोगों की आवाजें आपके काउनों में, आपके रोम रोम को खड़ा कर रही है, और पूरी तरहें से आप एनरजाईज हैं, और देखें कि पूरी तरहें से जब आप फिलिंग्स आपके अंदर हैं, हर रोम रोम पर फुलित हो रहा है, आप पूरी तरहें से इस संग का कुछ पल इंज्वाए की हैं, अब धेरे धेरे अपने हाथों और पैरों की उंगलियों के हिलाना शुरू करें, अपने हाथों की अथेलियों को आपस में रगड़ते हुए और अपनी अथेलियों के नीचे अपनी दोनों आखें धीरे धीरे खोले, दोस्तों ये विजुलाईजिशन आप हर रोज स्याम को सोने से पहले जरूर करें ताकि आपको ये एक्सपिरिंस हर रोज जब आपको होगा, आपके सबकॉंशिस माइंड में आपकी सेल्फ इमेज ग्रो होगी और आपके स्ट्रेंथन किये हुए बलीफ्स बनेंगे और आपके बहतरीन बलीफ्स आपके सबकॉंशिस माइंड में इंस्टाल हो होते चले जाएंगे दोस्तों यह exercise करते समय आपको कैसा लगा यह अनुभाव आप मेरे साथ कमेंट्स में से जरूर करें और यदि आपको यह लगता है कि यह exercise आपके किसी फ्रेंड को आपके किसी रिलेटिव को भी सुननी चाहिए उसके साथ share करें ताकि वो भी अपने सबकुंशिस माइंड को प्रोग्राम कर सकें अच्छी सफलता के लिए अच्छे रिष्टों के लिए अच्छे स्वास्ते के लिए और जीवन को एक बड़े मुकाम तक पहुंचासके मिलते हैं अगले वीडियो में जै हिंद जै भारत आपका दिन सुब रहे झाल